पालक की पकौड़ी तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार इस तरीके से बना के देखें तो आपको थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा और आप बार बार इसी तरह से बनाएँगे। तो चलिए बिना कोई देरी के शुरू करते हैं। आपको चाहिए दो मीडियम आकार के प्याज और गार्लिक जो होता है काफ़ी अच्छी अच्छी मात्रा में चाहिए हमें, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और पालक ले लिया है मैंने डेढ़ सौ ग्राम के करीब, बहुत ज़्यादा पालक नहीं लिया है। और उनको अच्छी तरह से वॉश वॉश कर लेंगे और रफली चॉप कर लेंगे। अब कुछ गरम मसाले, खड़े मसाले हैं, जैसे आधा चम्मच सौंफ और आधा चम्मच जीरा, कुछ धनिया के बीज हैं और चार से पाँच काले मिर्च। इन्हें हम तवे के ऊपर ड्राई रोस्ट कर लेंगे। जब तक अरोमा नहीं आने लग जाए उसके बाद में रफली कोर्सली इसको ग्राइंड कर लेंगे, मतलब मॉर्टर पेस्टल में ही कर लेंगे। अब इन सबको हमने बारीक बारीक काट लिया है, प्याज को लच्छेदार काट लिया है। अब दो तिहाई कप मैं बेसन ले रही हूँ, मतलब आधा कप और वन फोर्थ कप, ठीक है। और वन फोर्थ कप ही मैं rice flour ले रही हूँ। चावल का आटा जो है वो कम मात्रा में लेना होता है। अब कुछ मसाले ऐड कर देते हैं, जैसे कि मिर्च हो गया, नमक हो गया, एक एक चम्मच लिया है मैंने coriander powder. नमक बहुत ज़्यादा ऐड ना करें क्योंकि पालक में ऑलरेडी नमक होता है। थोड़ा सा garam masala one fourth tea spoon के लगभग और chat masala one fourth tea spoon, दो पिंच, दो चुटकी भर हींग, इससे टेस्ट अच्छा आता है। अब ये हम, हमने जो ड्राई रोस्ट किया था मसाला, उसको मैंने रफली कूट लिया है और उसे भी इसमें ऐड कर दिया है। बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर दी है और बारीक कट करके जो हमने गार्लिक रखा है वो भी हमने इसमें ऐड कर दिया है। सभी को ऐड कर दीजिए। प्याज को भी इसमें अभी इसी टाइम पे ऐड कर दीजिए। और अब क्या करेंगे कि इसे कोट कर देंगे एक तरह से, सूखा सूखा जो भी है बेसन इस पर चारों चारों तरफ से हर तरह से इस पर लग जाना चाहिए। इस बात का ध्यान रखिए कि चावल का आटा कम लेना है, बेसन थोड़ा सा ज़्यादा। अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में बना रहे हैं तो इनकी क्वांटिटी जो है जस्ट डबल कर दीजिए या आप जितना चाहें। थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल ऐड ना करें क्योंकि पालक भी पानी रिलीज़ करता है, प्याज भी पानी रिलीज़ करेंगी, तो बहुत सावधानी से इसमें पानी ऐड करें। इसके बाद में जब ये सेमी डैम्प हो चुका है उसके बाद पालक जो रफली हमने चॉप करके रखा है वो भी हम इस पर डाल देंगे और अब चम्मच को हटा देंगे और हाथों की मदद से ही हम इसको मिक्स करेंगे। इस बात का ध्यान रखिए कि हमें पालक को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं काटना है, बिल्कुल रफली चॉप करना है, ठीक है। और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इस बात की टेंशन मत लीजिए कि सूखा सूखा है, गाढ़ा गाढ़ा है, ये थोड़ी देर में बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। और जो ऑयल हमने गरम करने को चढ़ा रखा है कढ़ाई में, उसमें से एक चम्मच लेंगे गरम गरम तेल और इसमें ऐड कर देंगे। इससे इसकी क्रिस्पीनेस बहुत बढ़ जाएगी और टेस्ट भी काफ़ी अच्छा होगा। तो ये छोटी छोटी सी टिप्स हैं फ्रेंड्स, आप ज़रूर ट्राई करके देखें। अब आपको किस तरह से बनाना है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। कढ़ाई में किस तरह से ड्रॉप करना है। छोटा सा आपने पोर्शन लिया, शेप की बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, वो अच्छे ही बनेंगे। थोड़ा सा आपने लिया, उसे हल्का सा किया और उसके बाद में कढ़ाई में डाल दिया। इसमें मैंने बेसन बहुत ज़्यादा नहीं डाला, आपने इस बात को देखा होगा।
और जितना कम आप बेसन और ये सब चीज़ें लेंगे, उतने ही आपके पकौड़े जो है क्रिस्पी बनेंगे। और सबसे ज़्यादा क्रिस्पी बनाने का काम चावल का आटा इसमें, अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप थोड़ा सा चावल लेके ग्राइंड करके डाल सकते हैं। एक बार तेल अच्छे से गर्म हो गया, उसके बाद में लो टू मीडियम हीट पे हमें इन्हें फ्राई करना है। फ्लिप कर दीजिए, जहाँ से एक बार हो गया, जल्दीबाजी मत कीजिए कि आपको तुरंत पलटना है। एक बार अच्छी तरह से कुक हो जाने दीजिए एक साइड से, उसके बाद में इन्हें फ्लिप कर दीजिए। तो चारों तरफ़ से ये सिक जाएँ, गोल्डन ब्राउन हो जाएँ, इस तरह का कलर आ जाए अच्छी तरह से। ये देखिए, इस तरह का कलर आ जाना चाहिए। इसके बाद में आप इन्हें निकाल लीजिए। आपको लगने लग जाएगा, एकदम लाइट वेट हो जाएँगे, क्रिस्पी आपको फील होने लग जाएँगे। उसके बाद इसी तरह से दूसरे बैचेज भी आप निकाल लीजिए सिमिलरली। और ये आपके सभी पकोड़े तैयार हैं। देखिए कितनी कम सामान में हमने इतने सारे पकोड़े बना लिए हैं और क्रिस्पी तो इतने हैं कि आपको मज़ा ही आ जाएगा खाने के बाद। ये देखिए अंदर से सॉफ्ट हैं, बाहर से क्रिस्पी हैं। तो कुछ इस तरह के पकौड़े आपके बनने को तैयार होंगे। और इसके ऊपर बस chat masala और स्प्रिंकल कर लीजिए और गर्मा गर्म चाय के साथ सर्व कीजिए। Thank you friends.